जब बारी आती है घर को पेंट करवाने की तो हमारे दिमाग में ये सवाल जरूर आता है कि इमल्शन इस्तेमाल करें या फिर distemper इस्तेमाल करें। distemper जो कि पुराना पेंट है जिसे कि हम सालों से इस्तेमाल कर रहे हैं, और इमल्शन जिसका कि इस्तेमाल हाल फिलहाल में ज्यादा बढ़ चुका है। तो आखिर इन दोनों में क्या फर्क होता है, इन दोनों के कौन-कौन से प्रकार होते हैं, इनके क्या फायदे होते हैं, क्या नुकसान होते हैं, साथ में आपके लिए इन दोनों में से सबसे बढ़िया विकल्प कौन सा होगा, यह हम आज के वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो को देखने के बाद आपके दिमाग में कोई भी डाउट नहीं रहेगा, तो इसीलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आशीष और स्वागत है आपका अपने construction Zone चैनल में। तो सबसे पहले जानते हैं क्या होता है distemper. distemper यानी जिसे हम सीमेंट पेंट के नाम से भी जानते हैं। अब ये जो पेंट है इसे हम पुराने जमाने से यूज करते हुए आ रहे हैं। ये जो distemper है इसे बनाने के लिए pigment, chalk, lime powder, water animal glue like resin and casein जो कि पेंट की ड्यूरेबिलिटी को इंक्रीज करते हैं, इनका इस्तेमाल किया जाता है। आज आपको मार्केट में ऑयल बेस या फिर वाटर बेस्ड distemper अवेलेबल होते हैं। ये जो distemper होते हैं बेसिकली इनके दो टाइप होते हैं। पहला टाइप होता है एक्रेलिक distemper paint और दूसरा होता है सिंथेटिक distemper paint. ये जो एक्रेलिक distemper paint होता है जिसमें आपको 1000 से भी ज्यादा वेरिएशन मिलते हैं। अब ये जो एक्रेलिक distemper होते हैं ये बहुत ही स्मूथ मैट फिनिश देते हैं और ये जल्दी सूख भी जाते हैं। नेक्स्ट टाइप आ जाता है जो कि है सिंथेटिक distemper. ये एक समान मैट फिनिश आपको प्रदान करता है, साथ में आप इसे गीले कपड़े की मदद से साफ भी कर सकते हो। अब जानते हैं क्या होता है emulsion paint. ये जो पेंट है ये एक वाटर बेस्ड पेंट है जिसमें एक्रेलिक या विनाइल रेजिन मिक्स किया जाता है। रेजिन मिक्स करने की वजह से ये बहुत ही टिकाऊ बन जाते हैं। अब बेसिकली इनके तीन टाइप होते हैं, एक होता है मैट, दूसरा सैटिन और तीसरा सिल्क। मैट जो होता है ये नाम के ही तरह आपको इसमें मैट फिनिश मिलती है। इसकी चमक ज्यादा नहीं होती है, पर इसका परिणाम ये होता है कि ये बहुत ही स्मूथ होता है। इसकी जो फिनिश होती है वो नॉन रिफ्लेक्टिव होती है। दूसरा टाइप है जो कि है सैटिन। इस प्रकार के इमल्शन में एक सॉफ्ट चमक आपको दिखाई देती है। ज्यादा रेजिन उपस्थित होने के कारण ये विनाइल मैट से ज्यादा टिकाऊ भी होते हैं। और तीसरा टाइप जो कि आ जाता है सिल्क। तो इस प्रकार के जो इमल्शन होते हैं वो अपनी शाइन और ड्यूरेबिलिटी के लिए जाने जाते हैं, बाकी विकल्पों से ये बेहतर होते हैं। तो अब हमने ये जान लिया कि distemper और इमल्शन आखिर क्या होते हैं और उनके कौन से प्रकार होते हैं। तो पहले हम जानते हैं इमल्शन के एडवांटेज के बारे में। ये जो emulsion paint होते हैं ये ज्यादा अच्छे रेजिस्टेंट होते हैं पानी या फिर केमिकल के अगेंस्ट। उसके बाद में इनकी जो थिकनेस होती है इसकी वजह से इनका एप्लीकेशन करना भी बहुत ही आसान होता है। ये जो emulsion paint होते हैं अच्छे खासे ड्यूरेबल होते हैं। आप इनकी लाइफ जो है चार से लेकर छह साल तक कंसिडर कर सकते हो और आप इन्हें प्रिपेयर किए हुए वॉल या फिर वुडन फर्नीचर पे भी अप्लाई कर सकते हो। और ये पेंट वाटर रेजिस्टेंट होने के कारण आप इन्हें आराम के साथ क्लीन भी कर सकते हो। तो क्लीनिंग के हिसाब से emulsion paint आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन आ जाता है। वहीं पर अगर हम distemper paint के जो एडवांटेज हैं इनके बारे में बात करते हैं तो पहला एडवांटेज ये आ जाता है कि इन्हें आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो सीमेंट सरफेस पे। दूसरा एडवांटेज ये आ जाता है कि इनका कॉस्ट जो है वो बहुत ही कम होता है बाकी पेंट की तुलना में। और ये जो पेंट होते हैं ये जल्दी सूख जाते हैं और ये जो धूप होती है इसकी वजह से जो क्रैक दिखाई देते हैं पेंट के ऊपर, वैसे क्रैक आपको distemper पे दिखाई नहीं देंगे। तो अब बात करते हैं emulsion paint के डिसएडवांटेज के बारे में। तो यहाँ पर पहला डिसएडवांटेज ये आ जाता है कि ये जो पेंट है इनकी कॉस्ट distemper से थोड़ी ज्यादा होती है। उसके बाद में ये जो emulsion paint है ड्राई होने के लिए इन्हें थोड़ा सा ज्यादा समय चाहिए होता है। और तीसरा डिसएडवांटेज ये आ जाता है कि इन्हें आप डायरेक्टली सीमेंट सरफेस पे अप्लाई नहीं कर सकते हो, तो इसीलिए आपको पहले सरफेस को प्रिपेयर करना पड़ता है पुट्टी और प्राइमर की मदद से, उसके बाद जाकर आप जो है emulsion paint का इस्तेमाल कर सकते हो। अब बात करते हैं distemper paint के डिसएडवांटेज के बारे में। तो यहाँ पर पहला डिसएडवांटेज ये आ जाता है कि आप इसे बार बार क्लीन नहीं कर सकते हो। दूसरा डिसएडवांटेज ये आ जाता है कि इन पेंट की जो लाइफ है वो बहुत ही कम होती है। यहाँ पर आप दो से लेकर तीन साल तक distemper paint की लाइफ को कंसिडर कर सकते हो। तीसरा डिसएडवांटेज ये आ जाता है कि ये जल्दी फेड हो जाते हैं अगर हम इनकी तुलना emulsion paint से करते हैं तो। अगला डिसएडवांटेज ये आ जाता है कि ये जो distemper paint होते हैं वो इतने स्मूथ नहीं होते हैं जितनी स्मूथनेस आपको emulsion paint में मिल सकती है। और ये जो distemper paint होते हैं पानी के अगर संपर्क में आ जाते हैं तो ये जल्दी पील ऑफ हो सकते हैं। तो अब यहाँ पर यह सवाल आ जाता है कि इन दोनों में से सबसे बढ़िया विकल्प आपके लिए कौन सा होगा। तो यहाँ पर अगर हम इमल्शन की बात करते हैं तो इमल्शन जो है वो एक लीटर में आपका 100 से लेके 130 स्क्वायर फीट एरिया का कवरेज आपको दे देता है। और वहीं पर अगर हम एक केजी distemper की बात करते हैं तो 50 से लेके 60 स्क्वायर फीट एरिया का कवरेज आपको मिल पाता है, यानी कि यहाँ पर इमल्शन का कवरेज ज्यादा होता है। उसके बाद में इन दोनों में जब बात आती है पानी को मिक्स करने की तो आप 500 से लेके 600 ग्राम तक पानी को मिक्स कर सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो कि है प्राइस, तो यहाँ पर आपको अच्छे क्वालिटी के जो इमल्शन है उनकी रेंज 100 से लेके 700 रुपए पर लीटर के हिसाब से आपको मिल सकती है। वहीं पर distemper का जो कॉस्ट है वो बहुत ही कम है, जो कि आपको 50 से लेके 100 रुपए पर केजी के हिसाब से मिल सकता है। यहाँ पर इमल्शन में आपको एक बेस्ट फिनिश मिलती है, जो फिनिश आपको distemper में नहीं मिल सकती है। तो दोस्तों अगर हम ओवरऑल देखते हैं तो यहाँ पर इमल्शन आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन आ जाता है, क्योंकि आप इसे इजीली क्लीन कर सकते हो, इसकी लाइफ भी अच्छी खासी होती है। भले इसका कॉस्ट थोड़ा सा ज्यादा होता है पर यहाँ पर आपको कवरेज भी ज्यादा मिलता है। तो अगर आप थोड़ा ज्यादा पैसा खर्च करोगे तो आपके लिए इमल्शन एक बेस्ट ऑप्शन आ जाता है। तो आप अपने घर के लिए कौन सा पेंट इस्तेमाल करना पसंद करोगे, इमल्शन या फिर distemper? कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। और अगर आपके कुछ सवाल है तो इसके बारे में भी आप कमेंट कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। और इन तीनों वीडियो में से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकता है।